वालंटाइन वी की शिरुवात होई ही चुकी है सेवन फेप से रोस्टे मनाया जाएगा इस दिन को खास इसलिए माना जाता है क्योंकि कपल एक दूसरे को गुलाब का फूल दे कर अपनी भावनाओं का इजहार करते हैं ऐसे में आप रोस अपनी भावनाओं के अनुसार देना चाहते होंगे तो चलिए आपको बताते हैं कि आखर का गुलाबों के अलग-अलग रंगों का क्या मतलब होता है रेड रोस आम तोर पर लाल गुलाब युवाओं के बीच सबसे जादा पॉबलर है लाल गुलाब को प्रेम का प्रतीक माना जाता है लेकिन लाल गुलाब प्यार की गहराई को भी दर्शाता है इसलिए इसे अपने प्यार का इजहार करने के लिए बेस्ट माना जाता है पिंक रोस गुलाबी रंग का गुलाब तारीफ के लिए दिया जाता है गुलाबी गुलाब Grace और अपने पन को दर्शाता है इसे खुशी को व्यक्त करने के लिए भी दिया जाता है Yellow Rose पीला गुलाब दोस्ती का रंग माना जाता है खुशी और अपने पन और सचाई को दर्शाता है इसलिए अगर आप किसी से दोस्ती की शिर्वात करना चाहते हैं तो उसे पीला गुलाब गिफ्ट करें वाइपोस सफेद रंग का गुलाब पवित्रता, शांती और एक्ता गरंग माना जाता है ये शुद्ध प्रेम को दर्शाता है ऐसे में अगर आप अपने रिष्टे को लंबे समय तक बर्गरार रखना चाहते हैं तो पार्टनर को सफेद गुलाब का फूल गिफ्ट करें इस वीडियो में फिलाल इतना ही ऐसे ही तमाम जानकारियों के लिए हमारे चानल को लाइख, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले